पत्थर लदीवी एक ट्रक सरक पर तीन और गारियों पर पलट गई इस हाथसे में तेरा लोगों की मौत हो गई है जिनमें से चार बच्चे साथ महिलाएं एवंग दो पुरुश है वहीं इस हाथसे में 11 लोगों को गंभीर चोटे आई है जिनें जलपाई गुरी के सूपर स्पेशलिटी अस्पेटाल में दाखिल करवाया गया है ये घटना धुब गुरी से मैना गुरी जाने वाली एशियन हाईवर पर घटी है घटना की सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुँची पुलिस एवंग दमकल विभाग के करमचारियों ने फसेवे गारियों से घायलों को बहार निकाला लगबग दो घंडे तक उस लौरी के नीचे दबे रहने से इतनी ज्यादा संख्या में लोगों की मौत हो गई हादसे के बाद मौके पर पहुँचे पुलिस अधिक्षक प्रदिप कुमार यादब भी वहां पहुँचे थे उन्होंने भी हालात का जायजा लिया वही पता चला है कि जो तीन गाडियां दुरगटना की शिकार हुई हैं उनमें से एक पर बराती सवार थे जिन में से चार की मौत हो गई वही मारे गए लोगों को पोस्माटम कराने के लिए शब जलपाई कुरी अस्पताल में भेजा गया है यसी भी जिराज सरकार ने मारे गए लोगों की परिवार वालों को धाई लाक रुपे एवं घायलों को पच्चास हजार रुपे के मौयाबजे की घोशना सरकार ने की है वहीं संधर्व में भाश्पा के प्रदेश धक्ष दिलिव घोश ने कहा कि पती योगीता करनी अच्छी बात है लेकिन आयुश्मान भारत का रुपे भी उन्हें मिलना चाहिए था कई राजनेतिक नेता इस दिन घायलों को घायलों की हालचाल जानने अस्पताल पहुँचे थे वहीं मंत्री गौतम देव के अलावा विदायक अनंत देव अधिकारी समेत कई और जन्परती भी वहां पहुँचे थे मार्नियों प्रधान मुंत्री जारा मारा गाचें तादे दुलोग खटा का खोती पुरने वो आहोत ते पंचासयाट्टा का खोती पुरने कछा घुष्णाव कोरेचें खबर उन्हें प्राइप पनोरों जन्हान मारा गाचें और भगबन कोरूक आर चाननल मृत्तु नहा वहीं इस घटना को लेकर जलपाई गूरी के डीम ने क्या कहा ये सुनते हैं उन्हें आपको एक बार फिर बता दे कि पत्थर लदीवी एक ट्रॉक सरक पर और तिन गारियों पे पलट गई इस हाथसे में तेरा लोगों की मौत हो गई जिन में से चार बच्चे साथ महिला एवंग दो पूरुश है वहीं इस हाथसे में ग्यारा लोगों को गंभीर चोटे आई हैं जिनने जलपाई गूरी के सूपर स्पेशलिटी अस्पतार में दाखिल करवाया गया है यह घटना दुबगुरी के मैना गुरी जाने वाली एशियन हाईवे पर घटी है घटना की सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुँची पुलिस एवंग दमकल बिभाग के कर्मचारियों ने फसेवे गारी से गायलों को बाहर निकाला लगबग दो घंटे तक उस लौरी के नीचे दबे रहने से इतनी ज्यादव संख्या में लोगों की मौत हो गई वहीं इस घटना को लेकर परियटक मंत्री गौतम देर ने क्या कहा सुनते हैं उनसे बाहर दूटो चोड़ चोड़ बाच्चा पार माला याचे आड़किनी अरुस्ती बेचे आचे अब बहाए शोड़े परिवादे तिंजन मीत्तुक खुभी मुखमांति मारने आ मुखमांति शागाल बाला फोन को शेले नामा के तो कि रात्ते बाला डी एमेट अचे खुभर प्येशी बतो हैं अपर मौनुष खुभर देजा शागल बाला मेदेगेल कोल ये पुष्भर बतने शीलों माला याचे ये पास है इठाके और भाईतों जाचे आपे इंग गटा देखे शीयों के मेल को आज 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 आ करती कोरेदा थे खुभी धूट ता सह्थे अर राज्यां मारा कैशा नतावलाही लगाटने करें नाप झोश्छ नित्या करना को लेके मंत्री रवीन दिंटानाब धोश्ट इसने क्या कहा वो मौके पर भी पहुचेता ये सुनते हैं उनसे उन्होंने क्या कहा तो तो जोन घटना सली मित्यो हाई आरो बाती सोलो जोन जलपाइगुली एवं उत्तरभंगो मेटिकल कलेज हास्पाताले तारा घटी रहेचे तादेर अभस्ता आशंका जलो अज्तान तो दूर्भाग जलो घटना दुख जलो घटना शमोगादाना जनान भाषानी एकी सेफड्राइब, सेफ लाइब मलोने मुख्ती जे स्लोगान ता दे एचे जे प्रचक्ता रोहेचे सक्षमाई तो जिताए मेने तुल्ले एधोने अधोने एक्सिजें तेके हाम मुख्ती पेते पारी कारों एके तो वासा राती तरी दार्मद्धे बेपराव गारी चालानो एक अधोरे गारी अधोरे थानो तो जे आधोलिके चाला को एक्झये ता पारण गारी के देखें अधोड को सीछी तो पासब्टना को ऑघरो जा बेखें अधोली पार्टा राके तो श्क्ता बहले उ स्पीद बढलर्चे प्रदान मंत्री ने ट्वीट किया है और मुखे मंत्री ने दुख वेक्त की है इस घटना को लेकर आपको एक बार फिर बता दें कि हाथसा क्या हुआ था पत्थर से लदीवी एक ट्रक सरक के तीन और गारियों पर पलट गई और इस हाथसे में तेरा लोगों की मौत हो गई जिसमें से चार बच्चे साथ महिलाएं एवंग दो पुरुशें वहीं इस हाथसे में 11 लोगों को गंभीर चोटे आई है जिनने जल्पाई गुरी के सूपर स्पेशलिटी अस्पेटान में दाखिल करवाया गया यह गटना धुबगुरी से मैना गुरी जाने वाली एशियन हाईवे पर गटी है गटना की सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुंची पुलिस एवंग दमकल बिबाग के करमचारियों ने फजे वे गारियों से घायलों को बाहर निकाला लगबग दो घंटे के तक उस लौरी के नीचे दबे रहने से इतनी ज्यादा संख्या में लोगों की मौत होई है वही हादसे के बाद मौके पर पुलिस अदिक्षक प्रदीब कुमार यादब भी पहुंचे थे उन्होंने भी हालात का जाइजा लिया